हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, आज मैं आप लोगों को share market app के थ्रू ऑप्शंस पे ट्रेडिंग कैसे करते हैं और यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे लगाते हैं, ये आज मैं आप लोगों को लाइव करके दिखाने वाला हूँ और बताने वाला भी हूँ। और दूसरी चीज़, अगर आप लोग share market app से अभी तक अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं कराए हैं तो आप जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे और आपको वहाँ एक लिंक मिल जाएगा। लिंक को क्लिक करिए, अकाउंट ओपन करिए और यहाँ से ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करिए। या तो आपको प्ले स्टोर पे ये ऐप मिल जाएगा, ये ऐप को आप लोग को डाउनलोड करना है और आप लोगों को यहाँ से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करना है। share market जो ऐप होता है वो phonepe का एक पार्ट है, एक सेगमेंट है, ठीक है। तो आप लोगों को ये ऐप डाउनलोड करना ही होगा और इसका ऐड आप लोग टीवीज पे बहुत देखे होंगे, है ना। तो ये काफ़ी कमाल का ऐप है, इसका यूज़ आप लोग करिए। यहाँ ब्रोकरेज एकदम फ्री है, ओके। तो ये आप जैसे कि देख पा रहे हैं, स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ कब तक हमारा ब्रोकरेज फ्री है, तो ये आप देख पा रहे हैं आपका इकतीस दिसंबर तक ब्रोकरेज फ्री है। आप जितना भी ट्रेडिंग करिए कर सकते हैं, यहाँ कोई भी आपको ब्रोकरेज देना नहीं पड़ेगा। तो देर किस बात की, जाइए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक क्लिक करिए, अकाउंट ओपन करिए, है ना। तो अब मैं ये मान करके चलता हूं कि आप लोग इस ऐप को डाउनलोड कर लिए होंगे। इस ऐप का ना लोगो आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, जैसे कि आप लोग टॉप पे दिखा, देख पा रहे हैं share market app, इसका लोगो आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। तो ये आप ऐप आप लोग को डाउनलोड करना ही होगा, ओके। तो अब मैं ये मान करके चलता हूं कि आप लोग ये ऐप डाउनलोड कर चुके हैं। अब आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो ऑप्शन ट्रेडिंग आप लोग कहां पे करेंगे, कैसे करेंगे, तो आप लोगों को ये सिंपल एफ एंड ओ को क्लिक कर देना है, फ्यूचर एंड ऑप्शंस, इसी ऑप्शंस को आप लोग को क्लिक कर देना है। तो ये हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। ये आप देख पा रहे हैं निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी का ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा होगा। तो चूंकि जैसे कि आपको पता है इंडिया पे मोस्टली जो ट्रेडर है या वो तो निफ्टी फिफ्टी पे ट्रेड करते हैं या तो बैंक निफ्टी पे ट्रेड करते हैं। तो हम भी क्या करेंगे, हम भी बैंक निफ्टी पे ट्रेड करेंगे। तो हमने क्या किया, सिंपल बैंक निफ्टी के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। बैंक निफ्टी के ऑप्शंस को क्लिक किया, उसके बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। ये बीच पे आपको जो डेटा दिखाई दे रहा है ना गाइस, इसको हम कहते हैं स्ट्राइक प्राइस। और इधर आपको डेटा दिखाई दे रहा है, इसको हम कहते हैं कॉल साइड का प्रीमियम। इधर आपको डेटा दिखाई दे रहा है, इसको हम कहते हैं पुट साइड का प्रीमियम। अब यहां एक क्वेश्चन आता है कि हमको कॉल कब बाय करना है, पुट कब बाय करना है। तो देखिए, अगर आपका मार्केट ऊपर जा रही हो, है ना, अभी देख पा रहे हैं दो सौ उनचालीस, दो सौ चालीस रुपये मार्केट हमारा ऊपर जा रही है, तो हम क्या करेंगे, कॉल साइड के प्रीमियम को बाय करेंगे। और अगर आपको ऐसा लगता है यार मार्केट नीचे गिर रही है, तो आप क्या करेंगे, पुट साइड के प्रीमियम को बाय करेंगे। तो अभी आपका मार्केट क्या कर रही है, ऊपर जा रही है, तो आप क्या करेंगे, कॉल साइड के प्रीमियम को बाय करेंगे। अब यहां एक क्वेश्चन और आता है कि हमारे पास तो यहां मल्टीपल स्ट्राइक प्राइस है, मल्टीपल प्रीमियम है, कौन सा प्रीमियम बाय करें, कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाय करें। तो मैं आपको बता दूं, यहां आपका डिपेंड करता है आपका कैपिटल। अगर आपके पास बड़ा कैपिटल है तो आप बड़े प्रीमियम पे जाइए और ट्रेड करिए, है ना, ये बड़े प्रीमियम पर ट्रेड करिए। अगर आपके पास छोटा कैपिटल है तो आप छोटे प्रीमियम पे आइए और ऑप्शन ट्रेडिंग करिए।
अब ऑब्वियसली है ना, जिसका प्रीमियम बड़ा है वो बड़ा मूवमेंट करेगा, जिसका प्रीमियम छोटा है वो छोटा मूवमेंट करेगा, है ना। अगर आपने कम पैसा फंसाया है तो आपको कम पैसा प्रॉफिट होगा, जिसने बड़ा पैसा फंसाया है उसको बड़ा पैसा प्रॉफिट होगा। ये सिंपल लॉजिक है, ओके। तो अभी हम ना छोटे प्रीमियम पर ट्रेड करना चाहते हैं क्योंकि इस डीमैट पे फंड कम है, तो हम ना चौवन हज़ार सात सौ वाले स्ट्राइक प्राइस पे ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं। चौवन हज़ार सात सौ वाला स्ट्राइक प्राइस है जिसका प्रीमियम चल रहा है आठ रुपये पचहत्तर पैसे का, इसी प्रीमियम पे हम ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं। तो सिंपल हम इसी को क्लिक कर देंगे। तो ये हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये बाय और सेल का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो चूंकि इस वीडियो पे हमारा व्यू है बाइंग के साइड का, क्योंकि हम एक ऑप्शन बायर है तो हम ऑलवेज बाय के ऑप्शन को क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये हमने बाय के ऑप्शन को क्लिक कर दिया। बाय के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद यहाँ आपका इंट्राडे रहेगा, यहाँ आपका मार्केट रहेगा, यहाँ आपको लॉट साइज ऐड कर देना है। तो अभी हम चीजें सीख रहे हैं इसलिए हम एक लॉट के साथ ट्रेड करने के लिए जाएंगे और सिंपल आपको प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, ठीक है। ये सारा कुछ सेम रहेगा। लॉट साइज आप यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। तो अभी हम चीजें सीख रहे हैं इसलिए हम एक लॉट के साथ ट्रेड करने के लिए जा रहे हैं, ओके। उसके बाद प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपको ऑर्डर मार्केट पे प्लेस हो गया है। अब हम देखते हैं हमारा प्रॉफिट एंड लॉस कहाँ पे चल रहा है। तो आपको हल्का सा बैक कर देना है। अब आपका प्रॉफिट एंड लॉस गाइस आपका ये पोर्टफोलियो पे शो करेगा। तो चलिए हम पोर्टफोलियो को क्लिक कर देते हैं और उसके बाद आपको ये पोजीशंस के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। आपका प्रॉफिट एंड लॉस यहीं पे दिखाई देगा। ये हमने पोजीशंस के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। ये आप देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ चलना शुरू हो चुका है। और ये काफ़ी कमाल का ऐप है, ईजी टू यूज़ है, आप आसानी से इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ चलना शुरू हो चुका है, है ना। यहाँ आपका प्रॉफिट दिखाई दे रहा है और अभी जिस रेंज पे आप एंट्री किए हैं उसी रेंज पे आपको प्राइस चल रहा है, इसलिए आपको ना कुछ प्रॉफिट दिख रहा था ना लॉस दिख रहा था। अभी अब फिर से आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, ओके। तो आप कौन से रेंज पे एंट्री किए? आप आठ रुपया लगभग लगभग नौ रुपया के रेंज पे एंट्री किया है, है ना। अब हम समझते हैं यहाँ से अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे लगाते हैं, है ना। तो आपका ये जो प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना गाइस, इसी को सिंपल आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे उसके बाद ये देख पा रहे हैं, क्लिक करेंगे उसके बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आप कौन से रेंज पे एंट्री किए? आप आठ रुपये पचहत्तर पैसे के रेंज पे एंट्री किए हैं। यहां से आप दो रुपये नीचे अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चाहते हैं, यानी कि लगभग लगभग छह रुपये के रेंज पे अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चाहते हैं। तो वो कैसे लगाएंगे? ये जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना गाइस, इसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ट्रिगर प्राइस पे आपको अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर ऐड कर देना है। तो ट्रिगर प्राइस पे हम अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा देते हैं छह रुपये के रेंज पे, है ना, क्योंकि छह हमने कहा था। और ये लिमिट प्राइस है ना, लिमिट प्राइस आपके स्टॉप लॉस ऑर्डर प्राइस से पचास पैसे नीचे लगा देना है, ऐसा हमेशा करना है आपको, ठीक है। तो ये हमने पचास पैसे नीचे अपना लिमिट प्राइस लगा दिया। ये आपको हमेशा ऐसा ही करना है, ध्यान रखिएगा। अब एक क्वेश्चन ये आता है, मैं आप लोग से क्वेश्चन पूछता हूं, अगर आप लोग ट्रिगर प्राइस दो सौ ऐड कर दिए तो आपका ये लिमिट प्राइस क्या रहेगा? कमेंट बॉक्स पे जल्दी बताइए। ओके, मैंने बता दिया पचास पैसे नीचे रहेगा। अब आप लोग को उसका आंसर लिखना है, ओके। और यहां आपका लॉट साइज वही रहेगा एंड आपको नेक्स्ट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट कर दीजिए, प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर दीजिए। ये आप देख पा रहे हैं आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर भी मार्केट पे प्लेस हो गया। अब ये आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर कहाँ पे शो करेगा, आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर गाइस ऑर्डर्स पे शो करेगा। ठीक है, तो ऑर्डर्स के ऑप्शंस को क्लिक करते हैं, ये आप देख पा रहे हैं आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर प्लेस हो चुका है छह रुपए के रेंज पे। ठीक है, आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, तो सिंपल इसी को क्लिक करना है और ये कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है और कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपका ऑर्डर यहाँ से कैंसिल भी हो गया। अब आपको पोजीशंस पे आना है, ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है, है ना। अब आपको यहाँ से एग्जिट होना है, तो कैसे होना है, ये जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है इसी को सिंपल क्लिक करना है। उसके बाद आपको एग्जिट के ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपल प्लेस ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आप एग्जिट हो गए। ठीक है, तो इस टाइप से गाइस आप लोग क्या करेंगे, phonepe app यानी कि share market app के थ्रू ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे, स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाएंगे, कैंसिल करेंगे और एग्जिट हो जाएंगे। ओके, तो गाइस कुछ भी क्वेरी होगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिएगा और मैं इसी टाइप के वीडियोस बनाते रहता हूं। और अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें। ओके, चलिए guys bye bye, take care, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय। ये आप देख पा रहे हैं ऑर्डर हमारा कैंसिल हो चुका है।